सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो क्या आपको भी डियाई से डर लगता है क्या आपके भी डियाई के कोशन नहीं निकलते हैं तो दोस्तो अब डियाई का होगा डर खतम पिल्कुल 100% ये वीडियो आप पूरा देखना दोस्तो अब डियाई तो क्या डियाई का बाप भी आएगा दोस्तो इस वीडियो हम आपको 21 जून 2019 का जो एक्जाम हुआ है उसके अंदर जो डियाई के कोशन आए हैं वो हम आपको करके दिखाएंगे इस वीडियो में आप देखना कि आप कितने असानी से कोशन को निकाल सकते हैं और मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं दोस्तों अगर आप ये वीडि ये कहने लग जाएंगे कि हाँ हम डियाई के कोशन कर सकते हैं और डियाई का जो डर है आपके अंदर वो निकल जाएगा तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आप चाहे तो हमारा पेड वर्टसप ग्रूप भी जोइन कर सकते हैं इसमे दोस्तों हम आपको जून 2012 में 10 सिफ्ट के टोपिक वाइज ओर्ड पेपर कोशन भी दे रहे हैं अगर किसी दोस्त को ये ग्रूप जोइन करना तो आप हमें जल्दी से जल्दी मैसेज कीजिए नंबर हमने नीचे दिया हुआ है ये देखिए दोस्तों ये 21 जून 2019 को क्या दिया हुआ है चले इसमें हम देखते कि क्या दिया हुआ है इसमें लिखा है निमल लिखत सारणी पर विचार करें जो 2012 से 2018 तक पिछले साथ वर्षों में कंपनी दवारा बेचे गए विभिन परकार के LED टेलिविजन सेटों की संख्या लाखों में दिखाती है अब द 2012 में 24 इंची टेलिविजन वो कितने बिके थे तो यह सभी एर दी है और यह इंच दी है तो यहां से आप ग्राफ देख सकते हैं और यह टोटल 7 इयर यहां पे हमें दिये हुए है ठीक है यहां से हमें यह समझ में आ गई है टेवल अब इसी बेस पे हमें कोशन करने हैं दो कि कुल बिकरी कितनी है यह हमें बताना है यह देखिए इसमें यह देखते हैं कि उन्हें इंचे सिंची कुनशा दोस्तों यह है हमारे पास इसकी कुल बिकरी हमें बतानी है यानि कि 2012 से लेके 2018 तक जितने सैट हमें हमारे बिके वो सभी हमें बताने हैं तो इसके अंदर क्य जो दोस्त है वो क्या करेंगे traditional method लगाएंगे और आप वो traditional method भी लगा सकते हैं जैसे 8 जोड़ा फिर 6 जोड़ा फिर 5 जोड़ा इस तरीके से करके वो traditional method भी लगा सकते हैं जो आपको stable करें और एक मैंने तरीका आपको बताया था कि किस तरह से हम addition करते हैं तो उस हिसाब से हम हम देखते हैं मैंने आपको बताया था कि आप एक बीच की संख्या ले लीजिये तो मैं यहाँ पे 125 जो है वो बीच की संख्या ले लिता हूं और उनमें देखता हूं कि कोन कितना ज्यादा है और कितना कम है अब देखे 118 है 118 क्या की दो कम है 136 प्लस 16 लिख लिए हमने 145 है वो 120 से कितना है 25 ज्यादा है तो पलस के 25 लिख लिए इस तरीके से हमने इस सारे के सारे लिख लिए यह देखिए 100 है 120 से क्या है कि 20 कम है तो यह यहाँ पे मैंने लिख लिया अब हम क्या करेंगे जो पलस के माइनस के जो कट रहे हैं उनको हम काट देंगे यह देखिए यह 35 से यह हमारा 35 कट गया और उसके बाद में देखिए जैसे हमारे पास यह है पलस के 10 है और यह माइनस के 20 है तो यहाँ से क्या रहे जाएगा माइनस के 10 ही हमारे पास रहे गया अब देखिए यहाँ पे माइनस के 2 है यह पलस के 16 है तो यहाँ पे कितना रहे जाएगा पलस के 14 है हमारे पास रहे गए अब देखिए हमारे पास हमारे पास 15 रह जाएगा अब हमारे पास क्या रह गया पलस के 15 और पलस के 14 यह कितने हो जाएंगे हमारे पास 29 यहां पर हो जाएंगे तो आप इस चीज को एक वर ध्यान में रखे यहां से हमारे पास क्या गया 29 आ गया ठीक है यहां पर हमने लिख लिया यह 29 लिख लिया और यह कितने हैं यह 7 हैं दोस्तों यहां से लेकर यहां तक है 120 गुरा में 7 12 सत्य 84 840 पलस में 29 यह हम कर देते हैं 9 6 8 यह कितना हो गया दोस्तों 899 तो 899 किस के इंदर है यह अप्शन नमर 4 के इंदर दिया हुआ है तो देख लो दोस्तों आपके सामने आपके सामने कितना जल्दी मैंने फटाक से यह कर दिया तो इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं और यह तो मैंने आपको समझाने के लिए इतना टाइम लिया है अगर मैं खुद अपने हिसाब से करता तो बहुती जल्दी इसको कर पाता तो इसलिए मैं कहारा हूँ दोस्तों कि आप ये तरीका भी यूज़ कर सकते हैं ये मैंने आपको पहले भी बताया था और इस तरीके से आप बहुती जल्द सम कर सकते हैं अडिशन कर सकते हैं जोड सकते हैं किसी भी संख्या को तो जैसा भी आपको सही लगे वो तरीका भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन इसको आप ट्राइ करके जरूर देखना तो चलिए दोस्तों अब हम अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है हमारा 32 32 नमबर इसमें इन्होंने कहा है कि 2013 की तुलना में 2017 में 32 इंच LED टेलिविजन सेटों की बिक्री में अनुमानित परतिसत वृद्धी या कमी क्या थी अब देखे इसने क्या कहा है सबसे पहले 32 इंची 32 इंची कौन सा है हमारा इसके अंदर 2013 2013 का क्या है दोस्तों ये है 112 और फिर 2017 2017 में क्या है 115 ये कहरा कि 2013 से 2017 में जो हमारी विक्री हुई है उसमें विक्री बढ़ी है या घटी है वो हमें बताना है और परतिसत बताना है हमें और इसका मैंने एक फॉर्मुला बताया था दोस्तों मैंने बताया था कि final value minus में initial value final value मतलब 2017 की value initial value मतलब 2013 की value बटे में initial value इनीशियल वैल्यू मतलब यानि कि शुरू की जो वैल्यू है 2013 की 112 गुना में हमने क्या किया था 100 यहां पे किया था यह मैंने आपको जो इससे एक वीडियो छोड़ के पहले वाली जो वीडियो थी मैंने आपको बताया था percentage, average, ratio किस तरह से हम निकालते हैं तो आप चाहे तो वीडियो देख सकते हैं वो वीडियो देखने के बाद आप बिलकुल असानी से डियाई के question निकाल सकते हैं अब देखिए इस formula के waste पे हम किस तरह से ये करें देखिए यहाँ पर 100 सबसे पहले हम 117 है 175 में से माइनस करेंगे 112 को माइनस करेंगे और फिर 112 गुना में 100 यहाँ पर करेंगे अब सबसे पहली बात यहाँ आती है कि 175 में से 112 आप कर लेजिए मैं कर लेता हूं कितना आएगा जब हम 175 में से 112 करते हैं तो यहाँ आजाएगा अब देखिए 63 हमारे पास आगया 115 में से 112 माइनस किया 63 बटे में 112 गुना में 100 अब देखिए इसको जब आप सोल करेंगे यानि कि सॉल्यूशन करेंगे इसको कट वगरा करेंगे तो यह यहाँ पर हमारे पास आजाया 56.25 हमारे पास आजाएगा अब यहाँ पर यह बात आती है दोस्तो 56.25 हमारे पास आगया तो हम option number 2 पे कलिक करें या फिर 3 पे कलिक करें अब देखिए हम 2 का जो option number है वो ही write करेंगे क्योंकि यह 25 है दोस्तो point 25 है point 25 को हम 56 के करीब ही मानेंगे अगर यह point 50 से ज्यादा होता जैसे point 60 होता तो हम 57 मान सकत असी तो देखो दोस्तों कितने दो इसान के दोनुक कितने असान कोशचन हैं नहीं है तो अगे देखना vibrём निये तो चलिए दोस्तों अब हम अगला question देखते हैं ये हमारा question number 33 है इसके अंदर इन्होंने कहा है कि किसा कार के LED television set की बिक्री सभी सालों में सबसे ज्यादा है अब देखी इसमें हमें सभी television set देखने है कि ये जैसे ये television set है इनमें से कौन से television set की बिक्री सभी सालों में ये सभी सालों के जोडने है अब यहाँ पर एक जो trick यूज़ करनी है वो देखी हम क्या trick यूज़ करेंगे कुछ दोस्त क्या करेंगे कि ये सभी के सभी जो set है इनका जोड करेंगे जैसे उन्हें चैस इन्ची television set है इसका जोड करेंगे इसका करेंगे इसका करेंगे इसका इसका इन सभी का करेंगे लेकिन ऐसा हमें नहीं करना दोस्तो हमें क्या करना है कि सबसे पहले option में देखिए option में कौन कौन से दिये हुए है 22 इंची ये दिया हुआ है और फिर उनेंचास इंची ये दिया हुआ है दोस्तों यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे सबसे पहले उप्सन में देखिए उप्सन में क्या दिया हुआ है उप्सन में 22 इंची यानि कि ये 24 इंची ये रहा 32 इंची ये रहा और उने चास इंची ये रहा यानि कि ये चार दिये हुए हैं तो हम चालिस इंची को भूल जाएंगे एक टाइम के लिए उसके बाद हम कोशन करने की कोशिस करेंगे अब देखिए इन चारों के अंदर हम कैसे डिफाइन करें कि किसके सैट सबसे ज्यादा बिके हैं किसकी बिकरी ज्यादा हुई है देखिए इसका तरीका भी मैं आपको बताता हूँ देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने आपको बताए कि आप सबसे पहले इंडिगेट कर लेजी हमें क्या क्या निकालना है यह हमने चारों को मार्क कर लिया यहां पर देख सकते हैं आप उसके बाद हम क्या करेंगे डियाई के अंदर सबसे पहले हम अनमाल लगाने की कोशिश करते हैं अब यह देखे 24 इंची टेलिविजन सेट लेते हैं इसके अंदर जो 100 से कम है वो यह देखे 85 है 70 है 95 है और इसके अंदर 22 इंची के अंदर 85 कम है और इसके अंदर 85 एक बार आया है लेकिन 24 इंची के अंदर तीन बार जो डिजिट है वो 100 से कम हुई है 100 से कम विक्री हुई है यहां पर हम देख सकते हैं तो ये जो होगा दोस्तो 24 इंची ये तो सबसे कम हो जाएगा और यहाँ पर हमें क्या बताना है सबसे ज्यादा निकालना है तो ये हो जाएगा हमारा सबसे कम हो जाएगा तो इसको हम ऐसे छोड़ देंगे ये हो गया हमारा नेगलेक्ट हो गया और उसके बाद में जैसे ये और 32 इन्ची अब इन दोनों के अंदर देखते हैं अब देखे यहाँ पे इनकी डिजिट आप थोड़ा सा ध्यान लगा के देखे यह डिजिट है 100 है 106 है 115 है 100 है और 115 है 125 है यानि कि 125 और 500 से उपर इनकी नहीं गई है लेकिन 32 के अंदर जब हम आते तो यहाँ पे देखे 22 इन्ची से 24 इन्ची से सबसे ज़्यादा विक्रीकिस की हुई है 32 इन्ची की हुई है अब बात आती है 32 इन्ची रहे गया हमारा एक रहे गया 69 इन्ची रहे गया अब देखिए अब इन में भी कंपेर करके देख लिजिए यहाँ पे 124 है यहां पे 118 यहां पे 112 136 है यहां पे 85 यहां पे 145 है चलिए यह दो थोड़ी सी ज़्यादा है इन में फिर देखे 160 है यहां पे 50 clear करना चाहे तो इन दोनों को add भी करके देख सकते हैं अगर आप चाहे कि हमारा जो answer है वो बिल्कुल perfect निकलना चाहिए तो perfection के लिए आप इन सभी digit को पलस करके देख सकते हैं और इसकी जो digit है वो हमने पीछे पलस की थी वो आए थी 809 तरह आए थी तो यहां से आप इस तरह से बिल्कुल असानी से question निकाल सकते हैं दोस्तो हमें सभी के सभी जोड करने की जरूरत नहीं है ठीक है तो D.I.E. के अंदर mostly जो 95% जो question किये जाते हैं इसी तरीके से किये जाते हैं तो दोस्तो आप देख सकते कि किस तरह से हमें जल्द से जल्द अंसर निकालना और कितना असान हमारा D.I.E. है तो दोस्तो एक और चीज़ जो हमें यहां पे ध्यान देने वाली है वो यह है कि कई वार हम अनमान लगाते तो वो अनमान गलत भी हो सकता है तो अगर किसी विठी तरह का कोई डाउट हो किसी जोड हम कर रहे हैं जैसे कि हमने बताया था कि 22 और 24 इंची में 32 इंची में वैसे तो मैंने यह डिजेट दिखा दी कि यह 100 जे कितना कम है 85 कम है 70 कम है 95 कम है यह सारी चीज़े मैंने आपको दिखा दी तो अगर आप accurate answer निकालना चाहते तो आप एक वार उनका कहीं भी doubt हो तो उनका अच्छे से जोड करके उसको करने की कोशिस कीजिए और ये आप तब कीजिए जब आपके पास exam के इंदर जादा time हो तब आप अच्छे से जोड करने की कोशिस कीजिए अगर आपके पास time बहुत कम है बहुत कम time है तो आप अनुमान पे ही चलिए चलिए दोस्तो अब हम अगला question देखते हैं ये देखिए दोस्तो ये हमारा question number 34 से इसके इन्हों ने कहाए कि सन 2013 और 18 सबसे पहले 2013 और 18 किसके अंदर 24 चालिस इंची के अंदर 40 इंची ये हो गया सन 2013 तेरा का हमारा ये हो गया और 18 आठारा का हमारा ये हो गया सन 2013 और 18 में बिकने वाले 40 इंची के टेलिविजन शेटों की संख्या में अंतर क्या है अब देखिए अंतर पूछा वाई इनोंने अंतर बिलकुल अहसान है दोस्तो 110 में से माइनस चुरानवे कर दीजिए ये कितना आ गया सोला आ गया हमारे पास अब देखिए सोला तो आ गया हमारे पास अब ये सोला क्या है एक क्रोड साथ लाक है या फिर क्या है ये हमें पता होना चाहिए अब सबसे पहले ही हमने एक चीज पढ़ी थी मैं आपको दिखा देता ह साइद आप भूल गए हों यह देखे शुरू के अंदर यह था हमारा यहां पर इन्होंने दिया है लाखों में संख्या क्या है दोस्तों लाखों में हैं संख्या लाखों में दी हुई है तो हमारा जो यह आंसर जो आएगा यह जो डिफरेंस जो आएगा यहां पर हाँ यह द दोस्तों यहां से आप देख सकते हैं एक आई दाई सेकड़ा जार दस जार लाख दस लाख यानि कि 16 लाख जो आनसर है वो उप्सन नमबर A में दिया हुआ है तो आप बताईए दोस्तों कितना आसान कोशन आप क्यों डरते हैं आप खुद अपना comment box में जबाब जरूर देना कि क्या आपको अभी भी डियाई से डर लगता है या नहीं लगता अगर आपको डर नहीं लग रहा तो आप बताईए सर की हमें डर नहीं लग रहा और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे ना चलिए दोस्तों अब हम एक और last question देखते हैं जिससे आपका D.I.E. से बिल्कुल डर खतम हो जाएगा अब देखिए दोस्तों यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है कि इस LED TV सेट के लिए सभी साथ वर्सों में कुल बिकरी नियुनतम है अब पहले हमने क्या निकाला था अधिक्तम निकाला था कि कौन से टेल्वीजन सेट सबसे ज़्यादा बिके है अब क्या निकालना है सबसे कम कौन से बिके वो हमें निकालना है तो सबसे पहले इसके इंदर हम क्या करेंगे दोस्तों वही काम करेंगे जो हम करते हुए आ रहे हैं कि इसमें सबसे पहले जो option है, option देखेंगे कि क्या क्या दिया है, option में हमें 22 इंची दिया है, 24 दिया है, और 40 दिया है, अब देखें यहाँ पर जो 32 है, 32 इन्होंने छोड़ दिया, और 32 हमने क्या निकाला था, यह सबसे ज्याद तरीके से बताता हूँ, देखिए, इसके अंदर हम क्या करेंगे, वही तरीका है, इसके अंदर हम अपनाएंगे, जो पहले अपनाया था, सबसे पहले हम दो डिजिटर ले ले लेते हैं, जैसे 22 और 24, इन दोनों को देखते हैं, इन दोनों के अंदर कौन सा कम है, कौन सा ज्य यह हमारा 70 कम है, यह फिर है 36 कम है, फिर है यह हमारा 18 कम है, यानि कि 60, 36, 18 इतना कम हो गया आगे देखते हैं, यह ज्यादा कितना है, ज्यादा भी देखिए, यह 15 ज्यादा है, और फिर यहाँ पे कितना ज्यादा है, यह हमारा 55 ज्यादा है, और फिर यह कितना ज्यादा है, 25 चिस और पांच तीस ज्यादा है तो यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो हमारा कम जो होगा वो ये होगा दोस्तो देखे दोस्तो यहां पे हमारे सामने एक डाउट क्रियेट हो रहा है कि 22 और 24 में से किसकी विकरी ज्यादा हुई है किसकी कम हुई है यह सही से हम पता लिख सकते हैं तो चलिए हम लिखके देखते किया इसका आशारा आएगा इसमें यहां पे हम लिख लेते ही यह कितना है पलस के पंधरा यह हमने 15 लिखली ज्यादा और यहARDst viscos के चाधा-। ठीक है और यहां पर माइनस में कितने हैं यह देखिए माइनस में यहां पर हम लिख लेते हैं माइनस के कितने हैं यह है चोवन और पंधरा में कितने हो जाएंगे दोस्तों यह अप्रोक्सिमेशन पर हमें चलना होता दोस्तों यह है हमारे सतर यहां पर माइनस के लिख लिए और फिर है 100 यह देखिए यह कितना है 36 यानि की यह माइनस के 36 यहाँ पर हमने लिख लिए तब उसके बाद में है यह है 106 106 124 से कितना कम है यह है 18 कम है दोस्तों यह हमने यहाँ पर 18 लिख लिया अब देखिए यहाँ पे माइनस के 36 माइनस के 70 और माइनस के 18 और यहाँ पे कितना है यहाँ पे यह देखिए 15 और 45 पंधरा और 45 को करेंगे तो कितना आजाया दोस्तों हमारे पास यह आजाया हमारे पास 60 आजाया इन दोनों का आगया 60 और यह है हमारे पलस के 30 अब 18 यह हो गया तो यानि कि यह माइनस की ज्यादा है यह जो है दोस्तों यह जो 22 और 24 के अंदर 22 जो है यह इसकी बिक्रिश सबसे कम होगी यहां से आप निकाल सकते हैं और एक और जो दूसरा तरीका मैं आपको जैसे बताता हुआ आ रहा हूं ट्रेडिशनल जो मैथड है हमारा उसमें आप बिल्कुल भी confusion नहीं हो सकते आप क्या किजिए उसमें time आपका थोड़ा सा ज्यादा जरूर लगेगा आप इनको जो हम सुरू से जिस तरीके से पलस करते हुए आ रहे हैं 85 को पलस कर लिजिए 100 को 106 को 115 को इन सभी को पलस कर लिजिए इसको पलस कर लिजिए औ आपको प्लस को थोड़ी दिक्कत हो सकती है जैसा भी आपको stable लगे उस तरीके से आप कर शकते हैं दोस्तों तो मैंने जो तरीका बताया था उस हिसाब से क्या है यह सबसे हमारा कम है अब यह दो तो हमने final कर लिए दोस्तों यह कर लिया यह कर लिया तो इसके अंदर क्या ह हमारा यह 22 है यह 24 से कम है अब बात आती है चालिस और 99 के अंदर बात आती है अब देखिए इन दोनों के अंदर हम देखने की कोशिश करते कि कौन कम है और कौन ज्यादा है तो यही जो तरीका आप लगा सकते है जो मैंने अभी लगाया था यहाँ पे आप देख सकते कि green जो है सोरी blue जो है वह 188 से कम है यह कम यह कम यह तो इस त्रीके से आप कम देख सकते हैं इसमें देखिए 9209206 के अंदर गवा इसमें से सारे ये कम है तो यहां से क्या होगा उन्हेंच और 40 के इंदर क्या होगा 40 कम हो जाएगा उन्हेंच से ठीक है और अब हमारे पास क्या बच गया दोस्तों एक 22 बच गया और एक हमारे पास 40 बच गया 22 और 40 ही ये दो चीज हमारे पास बच गई अब इन दोनों के इं 909 से बड़ा हो गया और 106 है फिर ये कम है फिर 115 ये ज्यादा है फिर 100 है ये भी ज्यादा है 85 से और फिर 115 ये भी ज्यादा है और 125 है ये भी ज्यादा है तो यानि कि ये सारे के सारे लग भग ज्यादा आ रहे हैं चालिस वाली डिजिट से तो यहां से आप क्या कह सकते कि जो 40 के जो set है वो सबसे कम विकरी हुई है 40 वाले set हो की सबसे कम विकरी हुई है और आप देख लेना दोस्तो यहां पे आप निकाल के देखना answer निकाल के देखना इनका plus करके देखना चारों का और फिर देखना जहां तक मेरा idea है 40 ही इसका answer आएगा 40 minutes ये इसका answer आएगा 4 इसका answer आएगा और कई दोस्तों जैसे यहाँ पर देख सकते कि answer number 3 दिया हुआ है लेकिन ये answer गलत भी हो सकता है दोस्तों ये answer गलत है आप सही से देखना इनका जोड़ करके देखना 22 का 24 का 49 और देखना कि इसका answer 3 आ रहा है या 4 आ रहा है आप सभी अपने अपने जवाब है कमेंट वोक्स में जरूर डालना ताकि हमें पता चल सके कि आपको कितना कुछ आ रहा है तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आपके अंदर डियाई का जोड़ है वो काफी हद तक निकल गया होगा दोस्तों आज हम आपके सामने एक और नए तरह का कोशन लेके आए है डियाई के अंदर दोस्तों डियाई काफी तरह की हो सकती है और यूजी सी नेट के अंदर वैसे तो सिंपल कोशन आते हैं थोड़ा सा घुमा फिर आके दे देते वो और हम समझ नहीं पाते हैं और हमारा जो कोशन है वो गलत हो जाता है डियाई के अंदर हमें थोड़ा सा ध्यान देने के आवसकता होती है दोस्तों आप सभी के सभी पांचो के पांचो कोशन बिल्कुल राइट कर सकते हैं दोस्तों यह आप देख सकते हैं 25 जून 2019 का कोशन पेपर है इसमें जो पांच कोशन आए वो हम आपके सामने करवाने वाले हैं तो इस वीडियो में आप देखना कि आप बिल्कुल असानी से किस तरह से कोशन कर सकते हैं और पांचो के पांचो कोशन बिल्कुल राइट आप किस तरह से निकाल सकते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना यह देखे दोस्तो सबसे पहले हमारा जो question है इसके अंदर हम देखते क्या दिया हुआ है इसने यहाँ पे एक table दी हुई है यहाँ पे क्या है कि छात्र और छात्रा यहाँ पे दी हुई है यानि कि जो boys और girls हैं उनकी संख्या यहाँ पे दी हुई है ये देख सकते हैं और ये इन्होंने subject दिये हुए है और ये इनकी कुल संख्या है किसी class के अंदर अब देखी इसने क्या कहा है question के अंदर question हम देखते हैं कि अंग्रेजी तथा हिंदी विभागों में कुल मिलाकर छात्राओ की कुल संख्या क्या है और सबसे पहले हमें ये देखना कि यहां पर ये देखे दोस्तो छात्राओ का परतिसत दिया हुआ है ये इनकी संख्या नहीं है ये परतिसत है और हमें क्या निकालना है छात्राओ की कुल संख्या निकालने है किस किस के अंदर अंग्रेजी तथा हिंदी के अंदर निकालने ह देखी इस question को हम किस तरह से करेंगे सबसे पहले अंग्रेजी और Hindi ये है और चात्राओ की पूछा है तो चात्राओ की एक तो यह होगी और एक यह होगी यह है इना अमारे पास percentage है और total संक्छा कितनी दी है दोस्तों 300 और 2500 यहाँ पे दी हुई है यहां से हमें क्या करना दोस्तों हमें यहां पर रेल वैल्यू निकालनी है यह 55% है 55% है दोस्तों अब हमें यह देखना कि कुल वैल्यू 300 का 55% कितना होगा फिर यह 60 है 60% 200 का 60% कितना होगा वो दोनों निकाल के हमें प्लस करना और फिर बताना कि इसकी कुल संख्या कितनी देखे सबसे पहले हम बात करते हैं अंग्रेजी की बात करते हैं अंग्रेजी हमारा ये रहा इसके अंदर छात्रों का परतिशत कितना है छात्राओं का परतिशत कितना है दोस्तों 55% यहां पे दिया हुई यह हमने 55 लिख लिया पस्पन की जब 3 से multiply करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आ जाएगा 165 यहाँ पे आ जाएगा यानि कि अंग्रेजी के अंदर छात्राओं की संख्या कितनी है 165 है उसके बाद हम देखते हैं हिंदी में हिंदी हमारे पास यह है हिंदी में 16 का परतिसत कितना है 60 परसेंट यहाँ पे दिया हुआ है और कुल संख्या कितनी है धाई सो यहाँ पे दी हुई है इसमें भी हम क्या करेंगे 60 गुना में धाई सो बटे में सो यहाँ पे किया और एक जिरो से हमारी ये जिरो कट गई और एक जिरो से हमारी 60 वाली ये जिरो कट गई अब 6 को जब हम 25 से गुना करेंगे तो 25 छिका 500 यहां पे आ जाएगा 25 छिके 150 यहां पे आ जाएगा अब देखे इन दोनों को हम पलस करते हैं एक सो पचास को और एक सो पैंसेट को जब हम पलस करते तो हमारे पास क्या अंसर आएगा दोस्तों हमारे पास आजाएगा 315 यहाँ पे अंसर आजाएगा तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से कोशन निकाल सकते हैं अब इसमें बताईए दोस्तों क्या मुश्किल है कुछ भी तो मुश्किल नहीं है यह देखे जोड़ घटा गुना भाग परसेंटेज निकालना यह हमने आठवी दस्वी क्लास में किये हुए है बस अब हमें इनको थोड़ा रिवाइज करने की आवसकता है तो बिलकुल असान कोशन आते हैं यूजी सी नेट के अंदर अब तो क कोशन नमर 31 इसके अंदर इन्होंने क्या दिया है किसे विभाग में छात्राओं की संख्या ज्यादा है अब देखे यहां पर अलग लग विभाग दिये हैं यहां पर इनमें यह पूछा वा कि किसे विभाग में छात्राओं की संख्या सबसे ज्यादा है अब देखे मैंने से multiply करेंगे तो यह हमारे पास क्या आ गया था दोस्तों 150 आ गया था 150 हमने value निकाली पीछे लेकिन जब हम 45 को 1415 से करेंगे तो इसकी value अलग आएगी तो दोस्तों इस तरह से हम यहाँ पर assume नहीं कर शकते यहाँ पर हमें इन सभी का निकाल करके देखना होगा चलिए इस question को करके देखते कि किस तरह से question आएगा यह देखिए दोस्तों सबसे पहले हम भोतिक विज्यान यानि कि यह है भोतिक विज्यान इसको हम लिख लिते हैं यहाँ पे छात्राओं का परतिसत कितना दोस्तों 45 परतिसत दिया हुआ है और कुल संख्या कितनी है यहाँ पे 450 है यह हमने 450 लिख लिया और अब बात आती दोस्तों यहाँ पे हमने multiply so क्यों नहीं किया दोस्तों हमें question निकालना है हमें exact value वेगरा नहीं निकालने अगर यहाँ पे exact value की बात करते तो हम multiply so करते और देखते कि क्या answer आता बिल्कुल है हमें यहाँ पे यह देखना है दोस्तों कि कि किसकी संख्या ज्यादा है तो एक time के लिए आप so भूल जाए so हम यहाँ पे नहीं लगा रहे so को हमने cut कर दिया बगेर so लगा के हम देखते हैं ठीक है अब देखे भोतिक विज्यान में 45 को जब हम 450 से multiply करेंगे तो यह आजएगा 20,250 आजएगा अब उसके बाद में रसाइन विज्यान आता है दोस्तों रसाइन विज्यान हमारे पास यह है इसमें 35 35 गुना में 550 करेंगे तो यह आजएगा दोस्तों हमारे पास 19,250 यहाँ पर आजएगा उसके बाद करेंगे हम अंग्रेजी अंग्रेजी यहाँ पर दिया है 55 गुना में 300 करेंगे तो दोस्तों यह आजए हमारे पास 16,500 आजएगा इसी तरीके से गनित का करेंगे 40 गुना में 500 करेंगे तो यह आजएगा हमारे पास दोस्तों 2000 आजएगा इन सभी के अंदर देखिए दोस्तों इन सभी के अंदर भोतिक विज्यान की जो वैल्यू है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे दी हुई है अगर हम इन सभी के बटे में 100 करेंगे दिवाइड वाइड सो करेंगे तो भी भोतिक विज्यान की जो वैल्यू है वो ज्यादा ही आएगी तो हमें यहाँ पे सो करने की आवशकता नहीं है दिवाइड वाइड वाइड सो करने की आवशकता नहीं है हमें केवल यह पता करना कि किस की संख्या ज्यादा है सबसे पहले हम बात करते हैं अंग्रेजी विभाग ये हो गया चात्रों की संख्या अब देखे किस में पूछा है चात्रों की संख्या इन्होंने पूछा है चात्र ये रहा हमारा चात्रों की संख्या अंग्रेजी विभाग में हमारे ये होगी 45 तथा गनित विभाग में चा चात्रों की संख्या यह साथ होगी कि संख्या का अनुपात हमें निकालना है दोस्तों अब यह देखी यहां पर इन्होंने प्रतिस्यत का अनुपात नहीं पूछा चात्रों की संख्याओं का अनुपात पूछा हुआ है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों सबसे पहले हम जैसे अंग्रेजी में छात्रों की संख्या कितनी है वो निकालेंगे वो कैसे निकालेंगे दोस्तों 45 गुना में 300 बटे में 100 जो करते हैं उस तरीके से हम निकालेंगे अब देखी इसको कैसे करेंगे इस question को इसमें सबसे पहले हम गनित में देखते हैं हमारा इसमें सबसे पहले हम अंग्रेजी में देखते हैं अंग्रेजी हमारा यह है 55 गुना में 300 हमने किया यह आगया 13500 यहां भी हम 100 करने की आवसकता नहीं है दोस्तो आप चाहे तो डिवाइड वाइस 100 कर सकते हैं लेकिन यहां पर इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं है ठीक है और आगे दोस्तो गनित गनित हमारा यह है तो इसमें क्या हो गया दोस्तो 60 गुना में 500 हो गया तो यहां से कितना जाएगा तीन हजार आजाएगा अब हमें इन में अनुपाद पता करना है यह हमारे संख्या आगी संख्या का अनुपाद हमें पता करना है अनुपाद के लिए क्या करेंगे दोस्तो साढ़े 13000, बटे में 30000, अब देखे यह क्या हो गा तीन चुक्के, बारा, और तीन पंजे, पंदरा आ गया अब देखिए अब कितने पे कट रहा है यह यह पांच पे कट रहा है दोस्तों पांच निमा, 45 और नीचे कितना जाए, बीस यहाँ पे आ जाएगा अब देखए, नोौन पात 20 हमारे पास यहाँपे आ गया, नो अन पात 20 कहाँपे, ओप्स blossoms graduating number 2 में यह देख सकते हैं, तो यहाँ से हमारा answer क्या जाए या जाया दोस्तों, औपि prophecy number 2 आ जाएगा, तो इस त और अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी होती है तो आप हमें वाटसप पे मैसेज कर सकते हैं या हमें कमेंट वोक्स के अंदर जवाब लिख सकते हैं आपको कोई भी परेशानी है तो चलिए दोस्तों अब हम अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन नमबर हमारे पास 33 इसके अंदर कहा है कि किसी विभाग में चात्रों की नियुनतम संख्या है अब देखी यहाँ पे इन्होंने कहा है कि चात्रों की जो संख्या चात्री इरा इसमें सबसे कम संख्या किसी विभाग में है वो हमें पता करना है अब देखी इसके अंदर भोतिक विज्ञान दिय है फिर यह पता करना है फिर हमें ये पता करना है और विल ये पता करना है यहां पर अगर आप चाहें तो logic भी लगा सकते दोस्तों ये देखिए इसके अंदर 25 को जब हम 450 से गुना करेंंगे तो ये काफी बहुत बढ़ाएगा फिर प चालिस गुना जब 250 करेंगे तो इसकी वैल्यू सबसे कम आती हुई हमें दिखाई दे रही है तो यहां से आप जल्द अगर आपके पास टाइम कम है तो यहां पे जल्दी से आप है उप्सन नमर 3 पे राइट क्लिक कर सकते हैं और अगर आप करके देखना चाहो तो करके भी यह देखें दोस्तों हम करके देख लेते हैं भोतिक विज्ञान पच्पन गुना में साड़े चैर्शो करेंगे तो हमारे पास यह आजएगा 24,750 आजएगा अंग्रेजी में इतना जएगा गनित में इतना जएगा और हिंदे में इतना जएगा तो इन सभी में आप देख स सकते कि जो हिंदी की वैल्यू है हिंदी में चात्रों की जो संख्या है वो सबसे कम यहां पे हमारे पास आ रही है और कई दोस्तों इसमें यह भी कह सकते कि बच्चों की जो संख्या टोटल संख्या तो यहां पे 500 से ज्यादा है इनी लेकिन आप निकाल रहे हैं दस हजार नहीं है यहाँ पे हमें divide by so भी करना है so हम कब करेंगे जब हमें exact value निकालनी है यहाँ पे अगर यह दिया हुआ होता कि छात्रों की नियुंतम संख्या कितनी है अगर वो कितनी पूछते न तो हम divide by so करते लेकिन हमें यहाँ पे करने की जरूरत नहीं है आप करना चाहिए तो करश क्ते है तो दोस्तो इस तरह से आप बिल्कुल जल्दी और असानी से question निकाल सकते हैं और अगर आपको किसी भी तरह कि कोई प्रेसानिय तो आप हमें पूछ सकते हैं मैं उमीद करता हूँ दोस्तो आपको आज का हमारे कोस्टन आसानी से समझ में आ गया होगा और दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसी वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सकें थिन प्लै कर दोरूर दाउगों